कैसे हैं आप लोग? मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आइए आपका welcome अपने YouTube channel Bihari math for you में। जैसा कि मैं आपके सामने फिर से पूरी एनर्जी, विश्वास और ईमानदारी से अपने नेक्स्ट क्लास की ओर उपस्थित हुआ हूँ। और आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि हर दिन हम लोग देख रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे हैं, 10th क्लास का लेवल मैथ को देख रहे हैं, उसमें से जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी सवालों को हम खुद 15 या 20 क्वेश्चन आपके सामने ला रहे हैं और उस पर अच्छे से डिस्कशन कर रहे हैं, उससे रिलेटेड जितनी भी बात है सारी बात को अच्छे से समझा रहे हैं, ठीक है। क्योंकि आने वाले एग्जाम में जो है वैसे वैसे क्वेश्चन आने के चांसेस बने रहते हैं, इसलिए वैसे क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान देना ज़रूरी होता है, क्योंकि जो बच्चा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर अच्छा कमांड होता है वही रिजल्ट भी अच्छा देता है, ठीक है। तो आपको पैटर्न मालूम होना चाहिए कि कैसा एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही लेवल का क्वेश्चन हर दिन हम आपके सामने 15 या 20 जो है मैक्सिमम क्वेश्चन लाते हैं और बताते हैं, और उम्मीद है कि आप अच्छे से लगन से और ईमानदारी से पढ़ते होंगे, ठीक है। तो चलिए अब अपने क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। आप पूरी तरह से फिट हो जाइए, तैयार हो जाइए, और यदि मेरे चैनल को आपने लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो ये सारे काम को कर दें ताकि मैं अच्छे से मोटिवेट हो सकूं और एक अच्छा कंटेंट आपको दे सकूं, ठीक है। तो चलिए उम्मीद है कि आप मेरी बात को मान रहे होंगे, समझ रहे होंगे। तो अब हम अपने चैनल को स्टार्ट करते हैं। अपने क्लास का जो है स्टार्टिंग अभी हो, होने जा रहा है। आप लोग पूरे अच्छे वे में मेरी बात को सुनेंगे, मेरे पॉइंट को सुनेंगे। ये आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी नेसेसरी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए मेरे भाई अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन क्या है वो चीज़ को हम लोग देखेंगे। आज के क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन है मेरे बाबू कि यदि बहुपद पी एक्स बराबर इतना इतना है तो इतना ए और बी है तो ए बी का ए बी बराबर बताएं। कहने का मतलब है कि पहला सुनिए, पहला क्वेश्चन है कि यदि बहुपद से रिलेटेड है, यदि बहुपद यदि बहुपद पी एक्स बराबर यदि बहुपद पी एक्स बराबर x square minus two x, x square minus two x, ठीक है, और प्लस फाइव फाइव है, ठीक है, पी एक्स बराबर x square minus two x plus five के शून्यक के शून्यक जो है मेरे भाई, शून्यक जो है ए और बी है, ए और बी है, ए और बी है, तो आपको बताना है कि ए बी बराबर वाट, ए बी बराबर वाट. आपके सामने ऑप्शन पहला है फाइव है, ऑप्शन दूसरा ऑप्शन है माइनस फाइव है, ऑप्शन सी है मेरे दोस्त वो आपको दो है, और ऑप्शन डी है माइनस दो है। बात समझ में आया? आज की क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन को हम लोग देखने जा रहे हैं, बहुपद से रिलेटेड क्वेश्चन है, पॉलिनोमियल जो चैप्टर है वो चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन यदि बहुपद पी एक्स बराबर इतना इतना कि शून्यक ए और बी है, इसका शून्यक ए और बी है, तो ए बी का मान ज्ञात करना है क्या होगा। पहला ऑप्शन फाइव, माइनस फाइव, दो और माइनस दो, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि यह जो बहुपद है मेरे दोस्त, यह बहुपद है इसमें मैक्सिमम घातों की संख्या दो है, तो हम कह सकते हैं कि यह बहुपद जो है वो द्विघात बहुपद है, ठीक है।
अगर घातों की संख्या एक होता तो वो बहुपद होता, रैखिक बहुपद होता। घातों की संख्या तीन होता तो त्रिघात बहुपद होता, क्योंकि बहुपद का ये सब कंडीशन जैसा कि आप जब पढ़े होंगे चैप्टर तो वह पूरी तरह से अच्छे से बताया गया होगा। तो यहाँ पर बहुपद में मैक्सिमम घात दो है, तो इसमें का मतलब कि ये बहुपद द्विघात बहुपद है। और इसका जो शून्यक है ए और बी दिया रखा है, जिस तरह से शून्यक होता है दो और तीन होता है, डिजिट के रूप में होता है या हम लोग कोई भी चर राशि के रूप में हो सकता है। तो आपको बताना है कि ए बी बराबर क्या होगा। तो भाई मेरे इसको हम लोग जब देखते हैं कि पी एक्स बराबर जो है एक्स स्क्वायर है माइनस टू एक्स है और प्लस फाइव है, तो हम यहाँ से एक फार्मूला जानते हैं कि A x square plus B x plus C जो होता है बहुपद का सिंपल फॉर्म होता है, सिंपल फार्मूला। वहाँ से हम ए और बी और सी को पहले निकालते हैं। तो ए का वैल्यू वन, एक्स स्क्वायर के कॉफिशेंट को ए कहते हैं और बी जो होता है एक्स के कॉफिशेंट को बी कहते हैं, तो बी का वैल्यू माइनस टू, ठीक है। और बाकी जो बच जाता है वो आपको क्या हो जाता है, सी हो जाता है। इतनी बात तो समझ में आया। अब हम लोग कहते हैं कि बहुपद ए बी का मान ज्ञात करने के लिए शून्यक को आपस में गुना करने पड़ेगा, तभी क्या आएगा ए बी। तो हम यदि हम देखें कि शून्यकों का गुणनफल यदि द्विघात बहुपद में देखते हैं, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का क्या होता है गुणनफल, तो शून्यकों के गुणनफल के लिए फॉर्मूला होता है alpha into beta. Alpha into beta के लिए फार्मूला होता है मेरे भाई C by A. Alpha into beta और क्या फार्मूला सी बाई ए। और अल्फा यानी पहला शून्यक, बीटा बोले तो दूसरा शून्यक, और इसमें पहला शून्यक का जो वैल्यू दे रखा है कितना है ए है, और दूसरा शून्यक का वैल्यू कितना दे रखा है बी रखा है। तो हम लोग यहाँ पर पहला शून्यक ए रख दें और दूसरा शून्यक क्या रख दें बी रख दें। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए। जब नहीं होना चाहिए तो फिर गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। तो अब देखो यहाँ पर सी का वैल्यू जो है वो फाइव है, हम भी कितना दे दिया फाइव दे दिया। ए का वैल्यू वन है, हमने भी ए, ए का वैल्यू वन दे दिया। अब ए गुना बी का मतलब ए बी बराबर कितना आया फाइव आया। इस तरह से आज के क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन का आंसर आपके सामने ए बी पूछा था और ए बी का वैल्यू फाइव है। ऑप्शन आप ए को देखेंगे तो पूरी तरह से टैली करता है। इसका मतलब ये हुआ कि ऑप्शन ए जो है इसका क्या होगा आंसर होगा। यहाँ तक समझने में कोई परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए। उम्मीद है कि आप अच्छे से समझ गए होंगे, किसी तरह का कोई टेंशन आपको नहीं होगा। चलिए आज के क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन एंड हुआ। आप इसे जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लें या इसे राइट डाउन नोट कर लें। क्वेश्चन का लेवल यही रहेगा, इससे हटके कुछ भी नहीं रहेगा। बशर्ते ये सब चैप्टर पर आपको कंप्लीट जो है कमांड करना चाहिए। यदि ऐसे चैप्टर पर आपका कमांड नहीं है तो फिर यहाँ पर वहाँ पर आपको परेशानी मिलेगा। चलिए इसको हम लोग हटा देते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है मेरे भाई, इसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। ये क्वेश्चन बार बार हर एग्जाम में पूछा, 10th class में जो होता है पूछा जाता है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। तो देखें यहाँ पर आप ध्यान दें कि दो परिमेय संख्या के बीच दो परिमेय परिमेय दो परिमेय संख्या के बीच, दो परिमेय संख्या के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, कितनी परिमेय संख्या हो सकती कि दो परिमेय संख्या के बीच कितनी परिमेय संख्या हो होगी। ठीक है, आपके सामने ऑप्शन रहेगा, पहला ऑप्शन रहेगा आपके सामने मेरे भाई, पहला ऑप्शन रहेगा क्या रहेगा, पह, पहला ऑप्शन एक, दूसरा ऑप्शन दो, तीसरा ऑप्शन थ्री और चौथा ऑप्शन जो है अनंत। चौथा ऑप्शन क्या रहेगा, अनंत। तो याद रहे ऐसा क्वेश्चन जब भी आपके एग्जाम में आ जाए कि दो परिमेय संख्या के बीच कितनी परिमेय संख्या होगी, तो आपका आंसर हमेशा आना चाहिए वो क्या होगा, अनंत होगा। हर टेंथ एग्जाम बोर्ड देखिएगा तो ये दो तीन साल का में हर बार जो है ये पूछे जाते हैं क्वेश्चन कि दो परिमेय संख्या के बीच कितनी परिमेय संख्या होगी, तो इसका आंसर क्या होगा, अनंत होगा। ये चीज़ को मौखिक रूप से आप ध्यान रखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए और आपका जो है ये चैप्टर से रिलेटेड प्रश्न है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसलिए आपको इसको ध्यान में रखना। अगला क्वेश्चन हम देखने जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, इसे हम हटाते हैं। क्वेश्चन नंबर दो भी हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री के पास आ रहे हैं मेरे भाई। कहता है क्वेश्चन थ्री कहता है कि बिंदु दो कॉमा थ्री की दूरी मूल बिंदु से क्या होगी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, बिंदु जो है, बिंदु बिंदु क्या है, दो कॉमा थ्री, दो कॉमा थ्री की दूरी, दो कॉमा थ्री की दूरी मूल बिंदु से, बिंदु दो कॉमा थ्री की दूरी क्या होगी, मूल बिंदु से, मूल बिंदु से। तो अब देखो, देख आप लोग को उम्मीद है कि थोड़ा हल्का दिख रहा होगा, लगता है मार्कर का इंक भी आज समाप्त हो गया। बिंदु दो कॉमा तीन की दूरी मूल बिंदु से, तो ये निर्देशांक ज्यामिति का क्वेश्चन है मूल बिंदु से। इसके लिए क्या होता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मूल बिंदु से एक दूरी के लिए फार्मूला होता है भाई मेरे, मूल बिंदु से दूरी के लिए फार्मूला होता है, मूल बिंदु से दूरी के लिए क्या होता है, एक सूत्र होता है, आपको मालूम होना चाहिए। वह सूत्र होता है रूट अंडर एक्स स्क्वायर जोड़ y square, root under x square जोड़ वाई स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरे बाबू कि रूट अंडर दो का स्क्वायर जोड़ जो होगा मेरे भाई थ्री का स्क्वायर, ठीक है। तो दो का स्क्वायर कितना आ गया, चार आ गया, तीन का स्क्वायर नौ आ गया, यानी नौ चार तेरह यूनिट हो गया, रूट तेरह यूनिट हो गया, दूरी इसका हो गया, यानी मूल बिंदु से दूरी कितना हो गया, रूट तेरह, नौ चार तेरह यूनिट। बस समझ में आया। ये ऑप्शन दे रखेगा, उस ऑप्शन पर आप टैली कर लीजिएगा, आसानी वे में बन जाएगा। यही इसका बेस कहता है, ठीक है, यही इसका क्या है, बेस है। इससे आगे इससे अलग कुछ भी नहीं रहेगा। मूल बिंदु से दूरी के लिए यही होता है, मूल बिंदु से दूरी के लिए सूत्र होता है, समय मूल बिंदु से दूरी के लिए सूत्र रूट अंडर एक्स स्क्वायर जोड़ y square, root under x square जोड़ वाई स्क्वायर, मूल बिंदु से ओरिजिन जिसको कहते हैं। बात समझ में, ओरिजिन का जो है निर्देशांक बिंदु जो होता है मेरे भाई, एक्स अक्ष भी जीरो होता है और वाई अक्ष भी क्या होता है, जीरो होता है। इतनी सारी बात आपको जानकारी होना चाहिए। अब देखो, अब हम लोग अगला क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर चार के पास। क्वेश्चन चार क्या कहता है उसको हम लोग देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन चार का लेवल देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, क्या है, कि ए क्वेश्चन फोर क्या कहता है, निश्चित घटना की प्रायिकता होती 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 है, यानी कोई घटना निश्चित होती है तो उसकी घटना प्रायिकता कितनी होती है। ऑप्शन ए आपके सामने वन है, ऑप्शन बी आपके सामने ज़ीरो है, ऑप्शन सी आपके सामने माइनस वन है और ऑप्शन डी आपके सामने क्या है, नन है। ऑप्शन डी आपके सामने नन है। तो याद रहे मेरे भाई कि निश्चित घटना की प्रायिकता जो होती है आपको मालूम होना चाहिए। जब आप प्रोबेबिलिटी पढ़ेंगे तो वहाँ पर प्रायिकता के बारे में पूरे अच्छे वे में जानकारी दिया जाएगा। तो वहाँ पर प्रोबेबिलिटी में आपको पढ़ना है कि निश्चित घटना की जो प्रायिकता होती है वो हमेशा वन होती है, वो हमेशा क्या होती है, वन होती है। क्योंकि प्रायिकता के लिए जो है प्रोबेबिलिटी के लिए फार्मूला होता है मेरे दोस्त, प्रोबेबिलिटी के लिए फार्मूला होता है नंबर ऑफ ई बटा जो होता है number of S, number of E बटा नंबर ऑफ एस होता है। इतनी बात तो समझ में आया। साथ ही साथ एक पॉइंट और भी आप जहन में रख लें, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई और प्रोबेबिलिटी ऑफ ई डैश के लिए इतना दोनों को जब जोड़ दिया जाता है तो उसका योग कितना होता है, वन होता है। मैं एक बार फिर से कह दे रहा हूँ, ये फार्मूला आपके एग्जाम में आ सकता है, एक नंबर के क्वेश्चन में ऐसे फिल इन the blanks में भी आ सकता है। Probability of E plus probability of E dash के लिए पूरा जो जब दोनों को जोड़ दिया जाए तो उसका योग मैक्सिमम कितना होता है, वन होता है। ये सब छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, तब एक बड़ी बात आप समझ पाइएगा। छोटा नॉलेज नहीं होगा तो बड़ी चीज़ को समझना आपके लिए मुश्किल होगा, टेंशन हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है उसको देख रहे हैं। चलिए आप मेरे साथ बने रहें। क्वेश्चन नंबर फाइव के पास हम आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर किसके पास, फाइव के पास। क्वेश्चन फाइव क्या कहता है उसको देखने जा रहे हैं। यदि one plus tan square theta बराबर what, one plus tan square theta बराबर व्हाट, इसमें पहला ऑप्शन आपके सामने है सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है, और दूसरा ऑप्शन है मेरे भाई, दूसरा ऑप्शन है कॉसेक स्क्वायर थीटा, दूसरा ऑप्शन है cosec square theta, option C है कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है, और ऑप्शन डी है नन। ऑप्शन डी क्या है, नन है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि one plus tan square theta का का मान कितना होता है, ये कहाँ से लिया जाता है, ये ट्रिगो से रिलेटेड प्रश्न आपके सामने है। तो थीटा पर आधारित सारा जो है सूत्र, सारा फॉर्मूला आपको जहन में होना चाहिए, यानी पूरी तरह से वो जबान पर होना चाहिए, कहीं भी आप इसमें टेंशन आपको नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए क्या है कि हम लोग देखेंगे क्या मेरे भाई कि सेक स्क्वायर थीटा और माइनस टेन स्क्वायर थीटा के लिए फॉर्मूला होता है वन होता है, sec square theta minus tan square theta के लिए वन होता है।
आपके सामने क्वेश्चन कह रहा है कि अगर हम देख लें सेक स्क्वायर थीटा और one plus tan square theta हो सकता है, क्यों हो सकता है? ये जब माइनस में इस साइड इक्वल के साइड इस साइड में गया तो ये पॉजिटिव हो गया, तो यानी यही चेहरा आपके सामने कहाँ दिख रहा है, ये दिख रहा है। तो इतना बराबर हम रख सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा के लिए सूत्र बन गया कि one plus tan square theta, one plus tan square theta, या टेन स्क्वायर थीटा के लिए सूत्र बन गया आपको टेन स्क्वायर थीटा के लिए सूत्र बन गया कि sec square theta minus one. ये दोनों सूत्र एक दूसरे का होता है। बात समझ में आया? पहला तो होता है कि sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है, और साथ ही साथ sec square theta one plus tan square theta, tan square theta बराबर sec square theta minus one होता है। तो इसके ऑप्शन के हिसाब से हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका क्या आएगा, आंसर आएगा। उसी तरह से एक और फॉर्मूला होता है मेरे भाई कि कॉसेक स्क्वायर थीटा और माइनस जो होता है मेरे दोस्त कॉट स्क्वायर थीटा का वैल्यू भी कितना होता है, वन होता है। अगर आपसे कोई पूछ दे कि कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर तो one plus cot square theta, one plus cot square theta. अगर आपसे पूछ दे कि कॉट स्क्वायर थीटा बराबर तो cosec square theta, cosec square theta minus one, ये सब फार्मूला पर आपको कमांड बनाना पड़ेगा, तभी आप ट्रिगो वाले चैप्टर को पूरी तरह से परिपूर्ण जानकारी वाले स्टूडेंट विद्यार्थी बन जाइएगा। यदि ऐसा क्वेश्चन पर कमांड नहीं है तो फिर जो है मुश्किल है। आगे देखते हैं कि एक फार्मूला और होता है मेरे भाई कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। उसी तरह से देखते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा के लिए फार्मूला होता है one minus cos square theta, ठीक है। उसी तरह से देखते हैं कि कॉस स्क्वायर थीटा के लिए फार्मूला होता है one minus sine square theta, यानी एक ही फार्मूला से आगे पीछे प्लस माइनस कैलकुलेशन को आगे पीछे करेंगे तो उससे ना जाने दो या तीन फार्मूला का निर्माण होगा, दो या तीन नए फार्मूला के बारे में जानकारी हमें मिलेगी। इसलिए आपका पकड़ अच्छा हो, एक फार्मूला से ही आप सारे फार्मूला को पकड़ लें। अगर आपको सूत्र पर जानकारी होगा तो नंबर आपको एक दो नंबर आने से सूत्र से कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लें, इसका राइट डाउन कर लें। उम्मीद है कि आप उतार लिए होंगे। फिर हम लोग अब अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है उसको हम लोग देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर कितना है मेरे भाई? सिक्स है। क्वेश्चन नंबर कितना है? सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है। कहता है कि किसी बारंबारता का बहुलक हो सकता है, किसी बारंबारता का बहुलक हो सकता है, किसी बारंबारता, किसी बारंबारता का बहुलक, किसी बारंबारता का बहुलक हो सकता है। क्या हो सकता है ये बताना, हो सकता है, क्या हो सकता है? पहला ऑप्शन है मेरे भाई कम से कम, कम से कम बारंबारता का मान, कम से कम बारंबारता का मान, बारंबारता का मान, कम से कम बारंबारता का मान, ठीक है। दूसरा ऑप्शन दे रखा है मेरे दोस्त, बी ऑप्शन है, वो आपको जो है माध्यम बारंबारता का मान, माध्यम बारंबारता मान, बारंबारता मान, ठीक है, माध्यम बारंबारता का मान। अगला ऑप्शन सी है अधिक बारंबारता, अधिक बारम बारंबारता बारंबारता, ठीक है। और ऑप्शन डी है नन, ऑप्शन डी क्या है, नन। आपके सामने क्वेश्चन है कि किसी बारंबारता का बहुलक हो सकता है। ऑप्शन है कम से कम बारंबारता का मान, मध्यम बारंबारता का मान, अधिक बारंबारता का मान, और ऑप्शन डी है नन। तो याद रहे कि बहुलक का मतलब है कि जो अधिक से अधिक दिखता है उसको हम लोग बहुलक कहते हैं। जो पद ज़्यादा से ज़्यादा दिखे, जो टर्म आपका ज़्यादा से ज़्यादा दिखता है, जो अंक ज़्यादा से ज़्यादा दिखता है, जो संख्या ज़्यादा से ज़्यादा दिखता है सीरीज में, वह उसका क्या होता है, बहुलक होता है। यानी ज़्यादा से ज़्यादा का सेंस क्या होता है कि बार बार दिखता है, अधिक बार दिखता है, बार बार देखो, हजार बार देखो। इसका मतलब क्या हुआ कि बार बार देखो, हजार बार देखो, यानी बार बार देखता है, बार बार दिखता है, तो बहुलक जो है लौकता है, तो उसी को कहते हैं बहुलक। यानी सबसे अधिक बार बारंबारता का मान होगा वही उसका क्या होगा, बहुलक होगा। इस तरह से आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स भी डील हुआ आसान तरीके से। उम्मीद है कि आप जो है बारंबारता और बहुलक के को आप समझ जाएंगे कि बहुलक का मतलब कि जो पद ज़्यादा अधिक बार दिखता उसी को हम लोग बहुलक कहते हैं, ठीक है। आगे इस तरह का प्रश्न आएगा जो आप पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे, सेटिस्फाइड हो जाएंगे। बहुलक आप, बहुलक आपको कभी भी टेंशन नहीं देगा। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन के पास आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है उसको हम लोग देखने जा रहे हैं। देखिए मेरे भाई, आप ध्यान दें मेरी बातों पर, हर एक पॉइंट आपके लिए काफ़ी एक अच्छा बता रहा हूँ जो आने वाले एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी नेसेसरी है। एक अर्धगोला का आयतन दे रखा है, एक अर्धगोला का आयतन जो है, एक अर्धगोला, अर्धगोला का आयतन, एक अर्धगोला का आयतन जो है वो आपके उन्नीस चार जीरो चार है। एक अर्धगोला का आयतन उन्नीस चार जीरो चार है, सेंटीमीटर क्यूब है। उन्नीस चार आयतन हमेशा जो होता है सेंटीमीटर या मीटर क्यूब में होता है, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब है। तो इसमें बताना है मेरे दोस्त कि अर्धगोला का कुल क्षेत्रफल ज्ञात करें, तो इसका कुल क्षेत्रफल ज्ञात करें, इसका कुल क्षेत्रफल ज्ञात करें। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन ए के हिसाब से है इकतालीस अंठावन है, ऑप्शन ए इकतालीस अंठावन है। ऑप्शन बी आपके सामने इकतालीस पचपन है, इकतालीस पचपन है। सब में सेंटीमीटर क्यों लगा हुआ है आपको मालूम होना चाहिए। ऑप्शन में पचपन इकतालीस है, ऑप्शन डी जो है नन है, ठीक है। तो आइए हम लोग समझते हैं, मेंसुरेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन को हम लोग कैसे बनाते हैं वो चीज़ को मैं आपको बताने जा रहा हूँ। भाई मेरे, सबसे पहला एक आपको नया चीज़ मिला अर्धगोला, और अर्धगोला के अंतर्गत में आपको पार्ट मालूम होना चाहिए कि अर्धगोला में क्या-क्या होता है, अर्धगोला का क्या आयतन के लिए क्या सूत्र होता है, पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए क्या सूत्र होता है। यदि ये फॉर्मूला पर आपका कमांड है तो ऐसे क्वेश्चन को बनना काफ़ी आसान है, ठीक है। जब ऐसा क्वेश्चन को आपका फॉर्मूला पर पकड़ है। सबसे पहले हम देखते हैं मेरे भाई कि अर्धगोला में, अर्धगोला में, अर्धगोला में अब बात क्या कर रहे हैं कि इसका आयतन जो भी जो दे रखा है वो उन्नीस चार जीरो चार है, है ना। और हम लोग ऑलरेडी अर्धगोला का आयतन के लिए फॉर्मूला होता है मेरे दोस्त टू बटा थ्री पाई आर क्यू. क्या होता है? टू बटा थ्री होता है pi R cube, R four त्रिज्या होता है अर्धगोला का, ठीक है, उन्नीस सौ चार हो गया, इतना लिख देंगे। अब पाई का वैल्यू जो होता है सामान्यतः ऐसे क्षेत्र में हम बाईस बटा सात पुट करते हैं, तो टू बटा थ्री हो गया मेरे दोस्त, ये पाई का वैल्यू बाईस बटा सात हो गया, आर क्यू जो है एक अननोन है, और इसी आर को जब हम लोग याद कर लेंगे तो आगे चल के इसका क्षेत्रफल भी निकालना आसान हो जाएगा। तो अब आयतन के सहायता से हम इसका आर ज्ञात करेंगे, उन्नीस चार जीरो चार इतना है ना। तो अब देखो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको अगर ये कटता है तो काट दे, ना कटे तो छोड़ दे। तो देखो आसानी तरीके से कटेगा। ग्यारह में अगर देखते हैं मेरे भाई कि ग्यारह से इसको ग्यारह दूनी बाईस है, ग्यारह से इसको काटेंगे तो ग्यारह एक ग्यारह और इसमें कितना उन्नीस है, तो इसमें बच गया मेरे भाई आठ, आठ बच गया, तो ये चौरासी हो गया, तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर हो जाएगा, ठीक है। चौरासी या सतहत्तर का डिफरेंट देखा जाए तो सतहत्तर है तीन अस्सी यानी सात का है, तो ग्यारह छक्के छियासठ हो गया, ठीक है, और छियासठ हो गया चार, ग्यारह चौके चौवालीस हो गया, ठीक है, आसान तरीके से कर दिया। अब दो गुने दो तो दो दूनी चार हो गया, तो चार से ही चार कटेगा, चार चौके सोलह हो गया, और चार चौके सोलह हो गया, चार एक कम चार हो गया, इतना हो गया। अब आर क्यू बराबर नीचे में इक्कीस है, ठीक है, ये इधर चल जाएगा और ये चार सौ इकतालीस हो गया, इतना हो गया ना भाई मेरे। ये इक्कीस है, चार सौ इकतालीस को हम लिख सकते हैं इक्कीस गुने इक्कीस, चार सौ इकतालीस को क्या लिख सकते हैं इक्कीस गुने इक्कीस, क्योंकि आपके सामने आर के पावर थ्री है, आर का क्यू है, और जब क्यू उस पर टी जाएगा तो घन के रूप में आ जाएगा, क्यूब के रूप में हो जाएगा। तो आपको मालूम होना चाहिए ये किसका क्यू है। यदि तीन इस तरह, इसलिए हम क्या कहते हैं आर बराबर रूट अंडर होगा इक्कीस गुने इक्कीस गुने इक्कीस, और इसके अंदर वाले भाग में थ्री हो जाएगा। इतना सेंस तो आप समझते हैं। जिस तरह से मेरे भाई कि आर स्क्वायर बराबर यदि पाँच रहता है तो आर बराबर हम लिख सकते हैं रूट फाइव, और इसके अंदर दो होता है, रूल तो ये कहता है घात और घातांक का, उसी तरह से घात घातांक को थोड़ा सा बेस होगा तो इस वे में हम लिख सकते हैं। और मालूम होना चाहिए जब यहाँ थ्री शो करता है तो इसका मतलब तीन का एक बाहर आ जाएगा, और ये इक्कीस सेंटीमीटर जो होगा इसका क्या आ जाएगा, त्रिज्या आ जाएगा। इक्कीस सेंटीमीटर क्या आ जाएगा, त्रिज्या। जब त्रिज्या मालूम हो गया तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है, इसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल या क्षेत्रफल के लिए फार्मूला होता है three pi r square, three pi r square. अर्धगोला का जब क्षेत्रफल पढ़ेंगे आप तो वहाँ पर फार्मूला होता है थ्री पाई आर स्क्वायर और थ्री हो गया, अब बाईस बटा सात हो गया, आर के जहाँ पर इक्कीस थी यानी इक्कीस गुने इक्कीस, इस तरह से सात या इक्कीस आ गया, ठीक है, सात या कितना आ गया इक्कीस। अब देखो तीन तिहाई नौ और ये हो गया बाईस और ये हो गया इक्कीस, इतना हो गया ना। तो अब नौ दुनिया अट्ठारह और अठारह में आठ, यानी जिसके अंक में अंत में आठ आएगा वही इसका ऑप्शन टैली करेगा। इस तरह से इसका आंसर हो गया इकतालीस अंठावन सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि पृष्ठ क्षेत्रफल हम बना रहे हैं, ठीक है। इस वे में जब हमें नॉलेज होगा, अच्छे वे में फार्मूला पर पकड़ होगा, कैलकुलेशन पावर अच्छा होगा, तो हम आसानी वे में ऐसे क्वेश्चन को चुटकियों में बना सकते हैं। कैलकुलेशन पावर कमज़ोर होगा, अच्छा बेस नहीं होगा, तो यह क्वेश्चन हमारे लिए घातक साबित होता हो सकता है, हम इसको बनाना मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लें, इसको नोट कर लें। ऐसे ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में सामान्यतः आएगा, पूरी आप लिख कर रख लें कि ऐसा ही क्वेश्चन से आपको मुलाकात होगा, बात समझ लें। चलिए इसका नोट कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें। अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है उसको देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एट को देखने जा रहे हैं। किसको देखने जा रहे हैं? क्वेश्चन नंबर एट को। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है उसको देखेंगे। क्वेश्चन एट, अब देखो मेरे भाई क्वेश्चन एट क्या कहता है, रैखिक समीकरण का घात होता है। रैखिक समीकरण जो होता है उसका कितना घात होता है? रैखिक समीकरण, समीकरण का घात होता है, रैखिक समीकरण का घात होता है, ठीक है, रैखिक समीकरण का घात होता है। क्या होता है? पहला ऑप्शन दो है, दूसरा ऑप्शन आपके सामने जो है थ्री है, तीसरा ऑप्शन जो है आपके सामने माइनस वन है और चौथा ऑप्शन आपके सामने वन है। तो सबसे पहले रैखिक समीकरण पूछ रहा है, तो इसका मतलब द्विघात समीकरण, रैखिक समीकरण आप जब पढ़ी गए तो पूरी तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक मिलेगा, द्विघात समीकरण, उसमें आपको बताया जाएगा कि ए एक्स प्लस बी बराबर जीरो के फॉर्म को ही हम लोग रैखिक समीकरण कहते हैं, जहाँ x is not equal to zero और एक्स का मैक्सिमम घात इसमें देखते हैं तो वन होता है। इस तरह से हम इस क्वेश्चन का आंसर आ गया कि इस रैखिक समीकरण का मैक्सिमम घात जो होता है यानी समीकरण का घात होता है तो हमेशा क्या होता है, वन होता है, उसी को ही हम लोग रैखिक समीकरण कहते हैं, ठीक है, लीनियर इक्वेशन के नाम से जानते हैं, इंग्लिश में कहते हैं। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। क्वेश्चन आठ भी काफ़ी चुटकियों वाला था, काफ़ी आसान था, था तब इसलिए क्वेश्चन का भी बनना आसान था। अब क्वेश्चन नौ, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है मेरे दोस्त, बिंदु इतना इतना के चतुर्थांश में है। बिंदु, ये क्वेश्चन नाइन है कि बिंदु जो है, बिंदु चार कॉमा माइनस थ्री किस चतुर्थांश में, किस चतुर्थांश में, किस चतुर्थांश में है, बिंदु चार कॉमा थ्री किस चतुर्थांश में। आपको मालूम होना चाहिए जब निर्देशांक ज्यामिति से रिलेटेड ये क्वेश्चन है और चतुर्थांश की जानकारी आपको ट्रिगो चैप्टर में भी मिलेगा, साथ ही साथ जब निर्देशांक ज्यामिति आप पढ़ेंगे तो वैसे भी, वैसे कंडीशन में भी, भी आपको क्वाड्रेट मतलब क्या कहते हैं उसमें चतुर्थांश की जानकारी मिलेगा, क्वाड्रेंट जिसको कहते हैं। वहाँ पर आप पढ़िएगा, प्रथम पाद पढ़िएगा, सेकंड पाद पढ़िएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट सेकंड क्वाड्रेंट जैसे नाम आपको मिलेगा, उससे रिलेटेड और भी जानकारी आपको मिलेगा। तो आइए हम लोग समझते हैं कि यह किस चतुर्थांश में यह हर साल आपके टेंथ लेवल के एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही साथ और भी जो मैथ के लेवल के एग्जाम होते हैं वहाँ भी ऐसे क्वेश्चन सामान्यतः आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एक ग्राफ होता है मेरे भाई, इस तरह का एक एक्स अक्ष होता है और एक क्या होता है वाई अक्ष होता है। इसको हम लोग एक्स अक्ष कहते हैं, ठीक है, एक्स अक्ष कहते हैं, और इसको हम लोग क्या कहते हैं वाई एक्सिस कहते हैं या वाई अक्ष कहते हैं। इतनी बात तो समझ में आया। एक्स अक्ष वाले घर इस साइड में क्या होते हैं सब, ये पॉजिटिव तो ये भी पॉजिटिव होता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट का साइन जो होता है प्लस प्लस होता है। सेकंड क्वाड्रेंट में इस साइड में जब आते हैं तो एक्स अक्ष माइनस में होता है, वाई अक्ष प्लस तो रहता ही, ऊपर वाला ये प्लस रहता है, इस साइड में एक्स अक्ष आता है तो माइनस आता है। जब हम लोग थर्ड क्वाड्रेंट में आते हैं मेरे भाई तो वहां पर क्या होता है एक्स अक्ष भी माइनस और वाई अक्ष भी माइनस होता है। जब फोर्थ क्वाड्रेंट में आते हैं तो एक्स अक्ष प्लस होता है, वाई अक्ष क्या होता है माइनस आता है, ठीक है। इसको हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट कहते हैं और इसको हम लोग जो होता है सेकंड क्वाड्रेंट कहते हैं और इसको हम लोग थर्ड क्वाड्रेंट कहते हैं और इसको हम लोग क्या कहते हैं फोर्थ क्वाड्रेंट कहते हैं। इस तरह से इसका नामकरण देते हैं। तो पता ही चला कि यह प्लस और माइनस या प्लस फोर और तीन से आपको मतलब नहीं रखना, ये किस चतुर्थांश में होने के लिए हमें साइन के पास जाना पड़ता है। तो आप देखिए एक साइन प्लस में और एक साइन माइनस में कहाँ दिखता आपको, एक साइन प्लस में और एक माइनस में आपको कहाँ दिखता, प्लस और माइनस, प्लस और माइनस, वहां पर ऑप्शन आपका मिलेगा, ये फर्स्ट चतुर्थांश मिलेगा, दूसरा ऑप्शन मिलेगा थर्ड हो सकता है, तीसरा ऑप्शन आपके सामने मिलेगा फोर्थ मिल सकता है, और चौथा ऑप्शन आपके सामने जो मिल जाएगा नन ऑफ this मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह वे में हो सकता है क्वेश्चन का लेवल, ठीक है। अब यहाँ पर जब देखते हैं प्लस और माइनस तो इस पता ही चला कि फोर्थ क्वाड्रेंट का साइन जो होता है प्लस माइनस होता है, और इस तरह से यह जो ऑप्शन का जो टैली करेगा मेरा सी जो फोर्थ क्वाड्रेंट में प्लस और माइनस होगा। आपसे अगर क्वेश्चन क्या है प्लस प्लस तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, माइनस प्लस तो सेकंड क्वाड्रेंट में, और माइनस माइनस तो थर्ड क्वाड्रेंट में, और प्लस माइनस तो फोर्थ क्वाड-, फोर्थ क्वाड्रेंट में। यही, यही जो था ग्राफीय विधि से हम इतना जानकारी प्राप्त कर लेंगे तो फिर हमें साइन को पहचानना काफ़ी आसान सा मेथड हो जाएगा। चलिए अब इस तरह से नाइन क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। अब हम लोग अगला क्वेश्चन टेन के पास जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन दसवां क्वेश्चन टेन के पास मिलने जा रहे हैं। टेन क्या कहता है देखें आप, वृत्त के केंद्र पर बना कोण होगा। कोई भी वृत्त के केंद्र जो होता है उस पर वृत्त के वृत्त के केंद्र पर, केंद्र पर बना कोण होता है, बना कोण होता है, वृत्त के केंद्र पर बना कोण होता है, ठीक है। वृत्त के केंद्र तो पहला ऑप्शन जो है मेरे भाई 180 डिग्री होता है, दूसरा ऑप्शन जो है 360 डिग्री होता है, ऑप्शन सी है 400 होता है, ऑप्शन डी है नन होता है, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए जो ये ज्योमेट्री का, ज्योमेट्री का पार्ट है, वहाँ पर जब ज्यामिति चैप्टर को पढ़ेंगे तो ऐसे ऐसे छोटे-छोटी बातों का जानकारी आपको रखना पड़ता है कि वृत्त के केंद्र पर जो कोण होता है कितना कोण, और वह जो कोण का मान होता है 360 डिग्री होता है। कितना मान होता है? 360 डिग्री। इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है इसका टैली करेगा कि वृत्त के केंद्र, केंद्र पर मैक्सिमम कोणों की अगर संख्या होती है तो वह 360 डिग्री होती है। वृत्त के केंद्र में मैक्सिमम कोणों की संख्या कितनी है? 360 डिग्री। इस तरह से ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 10 का ऑप्शन बी आया 360। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास चलते हैं। अगला क्वेश्चन के पास चलते हैं। देखें आप, अगला क्वेश्चन है 11 नंबर। अगला क्वेश्चन कितना है? 11 नंबर। 3 है मेरे भाई, 5 है मेरे भाई, 2 है, 5 है, उसके बाद 7 है, 5 है, 8 है, 5 है। इसका बहुलक होगा। इसका क्या होगा? बहुलक। अभी कुछ देर पहले ही बहुलक को बताए थे हम। ऑप्शन आपका करेगा 2, पहला ऑप्शन 2, दूसरा ऑप्शन 3 और तीसरा ऑप्शन जो है 5 है और चौथा ऑप्शन जो है 8 है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कोई भी सीरीज में बहुलक का जो है उसे हटाने का तरीका ये होता है कि वह उसमें सबसे ज़्यादा बार लौकता है, सबसे ज़्यादा बार देखते हैं, उसी को हम लोग बहुलक कहते हैं। एक बार देखो, हजार बार देखो, देखने की चीज़ है बार बार देखो, यानी उसी को हम लोग क्या कहते हैं? बहुलक। तो आपको देखने में आएगा कि फाइव फाइव इसमें भी, फाइव इसमें भी, फाइव इसमें भी, तो हम कह सकते हैं फाइव का जो देखने का ताकत है काफ़ी अधिक है। फाइव का जो टर्म है वो बार बार दोहराता है, बार बार आता है, उसी को हम लोग बहुलक कहते हैं। इस तरह से ऑप्शन नंबर सी जो है ग्यारह का आया आंसर। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। बहुलक का क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आ जाए तो आपको एक नंबर लाने में कोई भी नहीं रोक सकता। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन पास आ गए। क्वेश्चन नंबर बारह देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर कितना? बारह। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह ये कहता है मेरे भाई कि क्वेश्चन नंबर बारह कहता है कि एपी का क्वेश्चन है, एपी, ठीक है, चार, दस और सोलह और बाईस और क्या अट्ठाईस डॉट डॉट का सार्वंतर, इसका क्या बताना है? सार्व अंतर बताना है, इसका सार्वंतर। तो भाई मेरे ऑप्शन ए है यहाँ पर सार्वंतर चार, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी आपके सामने एट और ऑप्शन डी आपके सामने दस। तो सार्वंतर बताते हैं किसी एपी का सार्वंतर निकालने के लिए हर सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से जब घटाते हैं तो वही मेथड को ही हम लोग क्या कहते हैं, सार्वंतर कहते हैं। सेकंड टर्म ये है और इसमें क्या घटा घटा दिया, फर्स्ट टर्म को घटा दिया, तो यानी दस में से चार घटाया तो क्या आया, छः आया। तो इसका सार्वंतर यानी सोलह में से दस भी जाएगा तो छः। हर सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से घटाने की प्रक्रिया को ही हम लोग क्या कहते हैं, सार्वंतर कहते हैं। सेकंड टर्म को इसके बगल वाले टर्म से घटाते जाएंगे तो यही मेथड को ही हम लोग सार्वंतर, जिसको हम लोग कॉमन डिफरेंस के नाम से जानते हैं, जिसको सीडी के नाम से जानते हैं, जिसको एबीसीडी के स्मॉल डी से इंडिकेट किया जाता है सार्वंतर को। तो पता ही चला इसका सार्वंतर छः आया, ऑप्शन नंबर बी जो है मैच कर गया, तो इसका आंसर कितना आएगा, सिक्स आएगा, ठीक है। इस तरह से आपके सामने क्वेश्चन नंबर बारह भी एंड हुआ। फिर अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर तेरह देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, ठीक है, आप मेरे साथ बने रहें। क्वेश्चन नंबर तेरह है मेरे भाई, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि दो वृत्तों के क्षेत्रफल चार अनुपात नौ है तो उनकी त्रिज्या का अनुपात क्या होता। उनकी त्रिज्या का अनुपात, दो वृत्त का क्षेत्रफल जो है, दो वृत्तों, दो वृत्तों का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का अनुपात जो है, क्षेत्रफल चार अनुपात नौ के अनुपात में, चार अनुपात नौ के अनुपात में है, अनुपात में है, ठीक है। तो उनकी त्रिज्या का अनुपात क्या होगा, उनकी त्रिज्या का अनुपात क्या होगा, त्रिज्या का अनुपात, उनका त्रिज्या का अनुपात बताना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन जो है दो और तीन है, दूसरा ऑप्शन है तीन और दो है, और चौथा ऑप्शन जो है आपको छः और पाँच है, और ऑप्शन डी है नन है। ऑप्शन डी क्या है, नन है। तो भाई मेरे वृत्तों का क्षेत्रफल जब आप पढ़िएगा तो उसके लिए फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर होता है। उसके लिए फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. जब क्षेत्रफल के लिए फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है तो वहाँ पर आर स्क्वायर क्षेत्रफल तो सब क्षेत्रफल के रूप में है, यानी यह जो है कहने का मतलब कि यदि वृत्त की त्रिज्या आर जो है दो है तो इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, यानी क्षेत्रफल का आधा हो जाता है त्रिज्या, यानी जो है यहाँ पर दिखता है आर का वैल्यू जो होता है स्क्वायर के रूप में चार है तो रियल रूप में ये दो रहा होगा। उसी तरह से हम कर सकते हैं कि चार और नौ इसका जब क्षेत्रफल का अनुपात है तो इसका त्रिज्या यदि पहला का त्रिज्या आर वन है, दूसरा का त्रिज्या are to है, तो इसका मतलब पहला का त्रिज्या दो रहा होगा और दूसरा का त्रिज्या तीन रहा होगा। तो इस तरह से इसका आंसर जो आ जाएगा मेरे भाई दो अनुपात तीन, दो वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात चार अनुपात नौ है तो उनकी त्रिज्या का अनुपात कितना हो जाएगा, उनकी त्रिज्या का अनुपात दो अनुपात तीन। या आपसे कह दे कि दो वृत्त की त्रिज्या का अनुपात दो अनुपात तीन है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात दो का स्क्वायर हो जाएगा चार और तीन का स्क्वायर नौ। बात समझ में आया? यही इसमें पहचानने का तरीका है, त्रिज्या और क्षेत्रफल को कैसे हम लोग समझते हैं। चलिए उम्मीद है कि यह क्वेश्चन को आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह के पास हम लोग जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कहता है उसको देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पर देखें आप, क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है, क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है आपके सामने, देखो यहाँ पर आप समझो, यहाँ पर दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल के संगत भुजा का अनुपात चार अनुपात नौ है। दो समरूप त्रिभुज है, दो समरूप है त्रिभुज, जो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात, दो समरूप त्रिभुज के संगत भुजा का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात, दो समरूप त्रिभुज के संगत भुजा का अनुपात जो है मेरे भाई चार अनुपात नौ है, चार अनुपात नौ है, तो उसके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, उसके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, उसके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, अनुपात क्या होगा। तो बात समझिए कि जब आप लोग पूरी तरह से ज्योमेट्री पढ़ेंगे तो वहाँ पर एक सिद्धांत बताया गया है कि दो दो समरूप कोई जो त्रिभुज होता है क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजा के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ए है और बी है, ठीक है, एक त्रिभुज जो आपके सामने डी ई और एफ है, ठीक है, डी ई एफ। तो यह होता है कि एरिया ऑफ त्रिभुज जो होता है, एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी और बटा जो होता है मेरे भाई एरिया ऑफ त्रिभुज जो होता है त्रिभुज डी ई एफ, इसका जो क्षेत्रफल होता है इसकी संगत भुजा के वर्गों का अनुपात के ए बी बटा डी इसके वर्गों का अनुपात के बराबर होता है। यही इसका थ्योरम का रूल होता है, ठीक है। तो इसी थ्योरम बेस पर ये इसका जो है थोड़ा सा उससे निकाला गया क्वेश्चन है। यदि थ्योरम पर कमांड होगा, पकड़ होगा, तभी ऐसे क्वेश्चन को आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर कहता है कि उसके क्षेत्र, उसकी संगत भुजा का अनुपात इतना है, तो संगत भुजा यानी चार बटा नौ है और इसका क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, तो उस कंडीशन में हम जानते हैं कि दो समरूप जब त्रिभुज होता है तो उसके क्षेत्रफल का अनुपात उसकी संगत भुजा के वर्गों का अनुपात के बराबर होता है। तो चार का वर्ग करेंगे तो सोलह हो गया और नौ का वर्ग करेंगे मेरे भाई इक्यासी हो गया। इस तरह से इसका आंसर जो आ जाएगा कि इसमें सोलह अनुपात इक्यासी उनके क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। लेकिन उससे पहले हम लोगों को ये डाटा को माइंड में कंप्लीट रखना है, ये बेस को माइंड में कंप्लीट रहना है। जब तक थ्योरम आप नहीं पढ़िएगा तो ऐसे क्वेश्चन आपके लिए मुश्किल पड़ जाएगा, ठीक है। चलिए इस तरह से क्वेश्चन नंबर चौदह भी एंड हो गया। फिर हम लोग पंद्रह क्वेश्चन के पास जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है, कोण ठिट्ठा वाले, कोण ठिट्ठा, कोई ठिट्ठा जो है उसका कोण है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होगा। कोण ठिट्ठा वाले त्रिज्या खंड, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कोण ठिट्ठा वाले त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होगा, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। तो याद रहे मेरे भाई कि कौन त्रिज्या वाले त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होगा। तो आपको मैं बता देता हूं कि त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला होता है पाई स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री। पाई स्क्वायर थीटा बटा क्या होता है, तीन सौ साठ डिग्री। त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री। ये आप ध्यान दें, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल के लिए हमेशा ये फॉर्मूला आप माइंड में लॉक कर लें कि पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री होता है। इस तरह से आपके सामने पंद्रह नंबर क्वेश्चन भी एंड हुआ।
और इस तरह से आपका जितना भी पंद्रह क्वेश्चन जो आपके लिए इम्पोर्टेंट फैक्ट था मैंने आज के क्लास में लाया था, तो वो पूरी तरह से मैंने कंप्लीट करा दिया। मेरा मोबाइल डिस्चार्ज होने के कारण जो है, यदि हम क्वेश्चन का लेवल आगे बढ़ाते हैं तो पता ही चलेगा मोबाइल स्विच ऑफ हो जाएगा और आप भी ऑफ हो जाइएगा, ठीक है। तो इसलिए आज के क्लास को मैं यहीं तक विराम करता हूँ, यहीं तक रेस्ट करता हूँ। उम्मीद है कि आप मेरी सारी बातों को समझे होंगे, जितना पॉइंट मैं बताया सब पॉइंट को माइंड में रखे होंगे। इसी तरह से हम छोटे-छोटे पंद्रह पंद्रह जब पर डे पढ़ेंगे मेरे भाई, तो एक दिन हमारे पास बहुत समुंदर हो जाएगा। कहते हैं कि छोटी-छोटी नॉलेज ही एक दिन बड़ी नॉलेज बन जाती है और फिर हम कोई भी टॉपिक पर एक अच्छी सी बात को बता सकते हैं, एक अच्छे से ज्ञान को हम किसी को दे सकते हैं, ठीक है। तो आप ये मत समझिएगा पंद्रह क्वेश्चन है, उस पंद्रह क्वेश्चन जो होता है हर एक सब्जेक्ट, हर एक पार्ट से, हर एक लेसन से आपका लाया जा रहा है। जो आपके मैथ में एनसीईआरटी बुक 10th class में दे रखा, वो सारे टॉपिक बाय टॉपिक मैं आपके सामने डेली लाता हूँ और आपको बताता हूँ, ठीक है। क्योंकि एग्जाम का पैटर्न इसी लेवल में रहेगा, इससे हटके कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। उम्मीद है कि आप समझ रहे होंगे। यदि मेरा क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट करना आप और सब्सक्राइब करना आप नहीं भूलें, ठीक है। चलिए आज की क्लास के लिए बाय, फिर हम लोग कल मिलेंगे।